बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। आज हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंटों के लिए हम लेके आए हैं समाजशास्त्र, जिसे Sociology कहते हैं। सौ नंबर का पेपर होगा 2023 के पेपर में यही आने वाला है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा छात्रों। बस जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ वही पढ़ लेना। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। ये यूपी के अंदर कह सकते हैं यूपी बोर्ड के सभी छात्रों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ। यही क्वेश्चन को पढ़ना है, इसके अलावा कुछ और नहीं देखना है। यहाँ साफ साफ कह रहा है कि आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का पेपर है। आपको जो बहुविकल्पीय क्वेश्चन पूछे जाते हैं समाजशास्त्र के पेपर में वो दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब एक से लेकर दस तक बहुविकल्पीय होंगे, ग्यारह से लेकर बीस तक मतलब कि दस क्वेश्चन आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वहीं आपसे पूछे जाऊँ कि प्रत्येक में आपको क्या है और जो मतलब कि पच्चीस शब्दों में आपको उसका आंसर लिखना होगा। और इक्कीस से लेकर छब्बीस तक, मतलब इक्कीस से लेकर छब्बीस तक कह सकते हैं छह क्वेश्चन आपके शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसे हमें पचास शब्दों में लिखना होगा। वहीं सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस मतलब कि तीन क्वेश्चन आपके लॉन्ग पूछे जाएंगे जो आपको डेढ़ सौ वर्डों में लिखना होगा। ये था पूरा पेपर का शेड्यूल जो आपको करना है। मतलब कि हमारे पेपर में वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग और साथ ही साथ बहुविकल्पीय जिसे एमसीक्यू कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब हम बात करेंगे, सबसे पहले हम एमसीक्यू की ओर नहीं जाएंगे क्योंकि एमसीक्यू के लिए हम अपना आपको एप्लीकेशन बनाकर दे रहे हैं, ठीक है। उसका लिंक हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप हमारी एप्लीकेशन में जाइए Paper Hacker Official App पर, ठीक है। वहां पर हमारे जो वीडियो आप देख रहे हैं ये वीडियो भी हमारी एप्लीकेशन पर देखने को मिलेगी। आप zoology, chemistry, physics, math, home science जितने भी आप किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं सभी की हम लोग बाहर डाल रहे हैं, आप वीडियो देख लो, ठीक है। और बाकी एमसीक्यू की जो बात करें, एमसीक्यू में वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा साथ में ही। और इसका जो पूरा एप्लीकेशन, पूरे पेपर का एप्लीकेशन हम आपको प्ले स्टोर पर दे देंगे। प्ले स्टोर पर ऐसा ही होगा कि क्लास ट्वेल्थ Sociology पेपर 2023 के नाम से होगा, आप वहां सर्च कर पाएंगे, ठीक है। बस अभी आपको क्या देखना है, हम बात करेंगे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में। पहले वेरी शॉर्ट कौन कौन से इंपॉर्टेंट है वेरी शॉर्ट में, उसके बाद में देखेंगे शॉर्ट में, उसके बाद देखेंगे लॉन्ग में। हम बहुविकल्पीय क्वेश्चनों को नहीं देखेंगे इस वीडियो में, ठीक है। बहुविकल्पीय के बाद की बात करेंगे, पहले हम लॉन्ग, शॉर्ट, वेरी शॉर्ट क्वेश्चनों को देखेंगे जो हमारे पेपर में लगभग में नब्बे नंबर के आ रहे हैं। तो हम पहले नब्बे नंबर पर टारगेट रखेंगे, मतलब हमें पहले नब्बे नंबर प्राप्त करना है, ठीक है। तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की ओर चले जाते हैं। देखिए अब स्टार्ट करते हैं हम अति लघु उत्तरीय क्वेश्चनों की ओर पे, ठीक है। समझ रहे हैं, मैंने आपसे कहा ग्यारह से लेकर बीस तक जो क्वेश्चन होंगे वो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, मतलब कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के अंतर्गत आएंगे। तो इसमें हमें, मैंने कुछ चार प्रैक्टिस सेट बनाए हैं जिसमें से हमने क्या किया है, दस दस क्वेश्चनों को मतलब कि चार जगह या तीन जगह डिवाइड किया तीस क्वेश्चनों को, ठीक है, जो वेरी शॉर्ट में होंगे। लेकिन अब मैंने क्या किया, हम लोगों ने वीडियो अब ये पूरा आपको मिलेगा तीस क्वेश्चन में, तीन चार सेट है हमारे, चार सेट होंगे तो चालीस क्वेश्चन होंगे वेरी शॉर्ट होंगे। तो आपको डरना नहीं है, हमें बस वो याद करना है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये सभी आप देखने के लिए हमारे एप्लीकेशन को Download कर लेना, वहां आपको मिल जाएगा। अब यहाँ देखो बोला गया है, पहला क्वेश्चन आप याद करेंगे कि राष्ट्र से आप क्या समझते हैं, मतलब पहला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है, राष्ट्र की परिभाषा। आप पहला क्वेश्चन पढ़ना, राष्ट्र की परिभाषा, ठीक है।
प्रजनन दर से आशय क्या है, प्रजनन दर की परिभाषा, ये क्वेश्चन देखेंगे। दो क्वेश्चन क्लियर हो गए। देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में नागरीय और नग, देखो नगरीय और ग्रामीण ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, मतलब नगर में और ग्राम में कितनी जनसंख्या है वो आप देखेंगे। उसके बाद में अधिनिकरण की तीन विशेषताएं छोड़ दीजिएगा। सामाजिक संक्षेपण क्या होता है, अठारहवां क्वेश्चन को याद, ये क्वेश्चन टिक लगाएंगे। तो हमने अब तक कितने चार क्वेश्चन पर टिक लगा दिए हैं, ठीक है। और पैड पैडेमिक क्या होता है इसको छोड़िए, और विलियम छोड़ दीजिए। जनन व्यवस्था देखो कह रहा है जाति, जाति व्यवस्था से होने वाले परिवर्तन से प्रमुख कारण छोड़ दीजिए। और उसके बाद में है पुरुष व्यवस्था क्या होती है, पुरुष, तो इसको छोड़ दीजिए। वस्तुनीकरण क्या होता है, वस्तुनीकरण एवं वस्तुनीय वस्तुीकरण और या फिर परिवीकरण, इसको छोड़ दें। बस ये चार हमें क्वेश्चन देखना है, दस में से चार क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से रट लेना है। हमारे चार क्वेश्चन क्लियर हो गए, चार क्वेश्चन क्लियर हो गए। अब और हम अति लघु और चार क्वेश्चन पर अपने अपने बुक नोट्स गैस पेपर पर टिक लगा लो, लास्ट टाइम में आपको यही पढ़ना है। उसके बाद में हमने चार क्वेश्चन ऊपर टच किए, अब हम दूसरे सेट में आए हैं। इसमें हम जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है इसमें क्या है, तो आसप्रता कैसे कहते हैं, ये आप क्वेश्चन देखेंगे आज। उसके बाद में भारत में प्रजाति जो विविधताएं हैं उनकी क्या है, ये क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चिपकू आंदोलन पर, इससे आप देखेंगे बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चिपकू आंदोलन पर्यावरण के विकास में किस प्रकार सहायक है, ये बहुत ज़्यादा वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके भारत में है, भारत में जनजातियों की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में सोलहवां क्वेश्चन को याद करेंगे, रट लेना इस क्वेश्चन को। वही क्वेश्चन बता रहा हूँ जो पेपर लीक हुआ है, मतलब सारे क्वेश्चन यहीं जाएंगे। भारत की कुछ जनजातियां आंदोलन पर उल्लेख है, भारत में कुछ जनजातियां हैं जो आंदोलन पर उल्लेख है, आपको ये देखना है। और बी निषेध क्या है, विनिवेशित क्या होती है, इसके बारे में आप क्वेश्चनों को देखना है। बस ये क्वेश्चनों को आपको याद करना होगा, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है छात्रों। ये एक दो तीन चार पाँच छः, छः क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए। उसके बाद में गाइस आपको पता है नेक्स्ट क्या पढ़ना पड़ेगा हमें, हम केवल अभी अति लघु उत्तरीय प्रश्न देख रहे हैं, ठीक है। केवल अति लघु उत्तरीय क्वेश्चनों को देखेंगे कि हमें कौन कौन से, हमें जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है वो पढ़ना है, बस। इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, जो टिक लगाया वही पढ़ना है। और बस केवल 10 से 12 क्वेश्चन होंगे, उनको पढ़ करके आप पूरे कितने नंबर का है भाई, पूरा समझ लो 20 नंबर का है, पूरा 20 नंबर क्लियर हो जाएंगे, पूरे 20 नंबर क्लियर हो जाएंगे। 20 नंबर समझ लो पक्के हैं आपके, यहाँ से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। अब क्या करेंगे, वर्ग से आप क्या समझते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, वर्ग से आप क्या समझते हैं, ये पूरा ये क्वेश्चन याद करेंगे, वर्ग से क्या समझते हैं, ठीक है। नातेदारी की परिभाषा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नातेदारी की परिभाषा देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं, आधुनिकीकरण से क्या समझ, दबाव समूह, दबाव समूह क्या कौन सा होता है, उसका अर्थ, परिभाषा, दबाव समूह की परिभाषा पढ़ लेना। पर्यावरणीय आंदोलन को स्पष्ट करिए, पर्यावरणीय आंदोलन को पढ़ लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कृषक समाज की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में बता लेना, बस ये क्वेश्चन पढ़ना है। ये थे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन।
ठीक है, अब बात करेंगे हम लघु उत्तरीय प्रश्न जिसे कहते हैं शॉर्ट क्वेश्चन। ठीक है, अब लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करूं तो आपको कौन कौन सा पढ़ना है, मैं आपको वो भी टिक लगवा दूंगा। ठीक है, लेकिन मैं सोच रहा था कि आपको नेक्स्ट वीडियो में उसका टिक लगवाऊं। कौन से में? नेक्स्ट वीडियो में भाई, कि नेक्स्ट वीडियो में अब हम केवल केवल कितने पंद्रह सोलह क्वेश्चन पढ़ना है, बीस नंबर हमारे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद में जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा वो करूंगा लघु उत्तरीय प्रश्न की। उसके बाद में जो आ, उसके बाद वो वीडियो पब्लिश करूंगा वो करूंगा मैं लॉन्ग क्वेश्चनों की। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन सारे वीडियो को देख लेना और टिक लगा लेना अपने बुक में। बस यही पढ़ना है और पेपर देने चले जाना है। तो ये समझ लो कि अतु लघु और लघु और लॉन्ग में नब्बे नंबर का आपका पूरा यहीं से आएगा, कोई बाहर से नहीं आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों को शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा। और अभी हमारे application paper hacker official app को Download कर लो, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में लॉगिन कर लेना और वहां जा करके ये वीडियो सारी देख सकते हैं बड़े आसान से फ्री में, कोई दिक्कत नहीं, कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you.